Hello student, welcome to my YouTube channel R N education foundation. हम आपको पढ़ा रहे थे भौतिक विज्ञान, जिसमें आप दूसरा लेसन पढ़ रहे हैं। इसमें अभी पिछले लेक्चर में आप डिस्कशन करवाए थे कि यहाँ पर वैद्युत फ्लक्स के मात्रक तथा बीमा, और हम पढ़े थे गौस की प्रमेय। आइए उसमें कुछ क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं, क्योंकि कुछ क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे तो आपका बेसिक कॉन्सेप्ट जो हो जाएगा और थोड़ा सा क्लियर हो जाएगा। जैसे एक पहला क्वेश्चन इसी में एनसीईआरटी का ही है, इसमें कह रहा है एक समान वैद्युत क्षेत्र में, यानी वैद्युत क्षेत्र क्या हो रहा, परिवर्तित हो रहा। एक समान वैद्युत क्षेत्र ई में, यानी ई वेक्टर बराबर दिया है, कह रहा है थ्री इंटू टेन की पावर ये हो जाएगा प्लस थ्री आई कैप, ये लिखा गया है। कह रहा है न्यूटन प्रति कूलम इतना दिया गया है, पर विचार कीजिए। तो इसमें दो क्वेश्चन है, कह रहा है इस क्षेत्र पर 10 सेमी, तो इसकी भुजा दी गई है, तो इसमें क्या कह रहा है कि 10 सेमी भुजा के वर्ग, तो वर्ग की भुजा कितनी दी गई है, देखो वर्ग की भुजा, अगर हम वर्ग की भुजा निकालते हैं तो भुजा कितना है, देखो लिखा हुआ है 10 सेमी, 10 सेमी लिखा हुआ है, इसको मीटर में कन्वर्ट करो तो कितना हो जाएगा, टेन इंटू टेन की पावर माइनस टू मीटर ये हो जाएगा, क्योंकि एक सेमी बराबर टेन की पावर माइनस टू मीटर, अगर इसकी पावर एक है घटा देंगे तो टेन की पावर माइनस वन मीटर हो जाएगा। ये इतना आ चुका। अब आपको फिर देखो कह रहा है कि जिसका वाई जेड की क्या है समांतर है, तो गुजरने वाला वैद्युत फ्लक्स क्या होगा, यानी इस पृष्ठ से गुजरने वाला वैद्युत फ्लक्स क्या होगा। तो आइए थोड़ा सा और इसको ग्राफ से समझते हैं, फिगर से। जैसे देखो एक फिगर आपके सामने दिख रहा है, इस फिगर में रखा गया ये क्या होगा, एक्स अक्ष हो गया, और इस दिशा में जेड एक्स अक्ष हो गया, और ऊपर की दिशा में वाई एक्सिस हो गया। अब इन तीनों एक्सिस में कह रहा है इसका जो तल रखा गया वाई और जेड के समांतर रखा गया। तो देखो ये जेड की दिशा है, यानी ये जेड की दिशा में दिख रहा है, तो इसका एक तल कैसे रख दिया गया, ऐसे जेड की दिशा में रख दिया गया, और दूसरा देखो कैसे रख दिया गया वाई एच की, ये इनके क्या हो गया, समांतर हो गया। देखो ये ऊपर की ओर चला गया वाई पे, अगर इसको हम जेड मान लें और इसको वाई मान लें तो ये हो गया। अब देखो किस फ्लक्स से, कह रहा है इसके समांतर है, जब ये समांतर है तो ई की दिशा ए की दिशा इसी तरफ और इसका फलक भी इसी दिशा में, और वैद्युत क्षेत्र की दिशा कैसी हो जाएगी, ई वेक्टर दोनों समान दिशा में आ रहे हैं। जब समान दिशा में आ रहे हैं एक दूसरे के साथ क्या बना रहे हैं, जीरो डिग्री का एंगल बना रहे हैं। जब जीरो डिग्री का एंगल, इनकी भुजा कह रहा था 10 सेमी, तो ये 10 सेमी है, तो इसी पे क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं। दिया गया है तो देखो ये एक्स अक्ष के क्या होगा, समांतर होगा, तो ए बराबर क्या लिख सकते हैं, ए बराबर, तो देखो एक्स अक्ष के समांतर लिखेंगे तो एक्स अक्ष का जो घटक लिया जाता है एकांक सदिश आई कैप, तो हम लिख सकते हैं टेन की पावर, भुजा अगर निकालोगे तो क्षेत्रफल अगर सबसे पहले ए बराबर निकाल लें क्षेत्रफल, क्षेत्रफल बराबर क्या होता है भुजा स्क्वायर, टेन की पावर Minus one of whole square, अगर इसको गुणा कराएँगे टेन की power minus two metre square. लेकिन इसको सदिश फॉर्म में इसलिए व्यक्त करेंगे क्योंकि वैद्युत क्षेत्र ई क्या है, सदिश फॉर्म में। जब सदिश फॉर्म में तो इसको भी सदिश फॉर्म में आप प्रेजेंट करिए, तो ए वेक्टर बराबर हम लिख सकते हैं, देखो ए वेक्टर बराबर कितना हो जाएगा, टेन की power minus two I cap, क्योंकि आई कैप एक्स अक्ष के समांतर होगा तो उसी दिशा में लेना है, तो ये मीटर स्क्वायर हो जाएगा। अब यही कह रहा है इससे गुजरने वाला वैद्युत फ्लक्स, तो वाई जेड के समांतर तो वैद्युत फ्लक्स निकाल लो, तो वैद्युत फ्लक्स कितना हो जाएगा बोलिए, आपको बताए थे फार्मूला कि फाई ई बराबर ए वेक्टर और डॉट ए वेक्टर, ये हो जाएगा। अब ई की वैल्यू पुट करो, लिखा हुआ है थ्री इंटू टेन की पावर थ्री और ये हो जाएगा आई कैप, फिर डॉट टेन की power minus two into I cap. अब आपको एक फार्मूला बताया गया, आप पढ़े भी होंगे क्लास इलेवेंथ में, कि फार्मूला क्या होता है, अगर कोई भी पीछे हमने बताया भी था ए वेक्टर अगर कोई लिखा होता है कि A vector A X I cap plus A Y J cap और प्लस ए जेड के कैप, और दूसरा बी बराबर होता है बी वेक्टर बराबर B X I cap B Y J cap और plus B Z K cap. अगर डॉट निकालते हैं A vector dot B vector, तो हमेशा आई के साथ आई का, तो देखो ए एक्स और बी एक्स और प्लस कितना होगा ए वाई और बी वाई और प्लस ए जेड और कितना हो जाएगा बी जेड। यानी यही ध्यान दो एक्स के साथ एक्स का, आई के साथ आई का, यानी आई के साथ वाला आई का, जे के साथ जे का, के के साथ। तो यहाँ भी देखो आई है, यहाँ भी आई है, तो बस दोनों को गुणा करा दे, उसका सिंबल हट जाएगा, तो तीन गुणे दस की पावर थ्री हो जाएगा इंटू टेन की पावर माइनस टू। अगर घटाएँगे तो तीन गुणे दस की पावर तीन में से दो गए एक, और इसको अगर गुणा करा देंगे दस यहीं कितना हो जाएगा तीस। मात्रक क्या होता है न्यूटन मीटर स्क्वायर और क्या होता है प्रति कूलाम, ये आपको मालूम होगा मात्रक। तो इसका हो जाएगा, ये इसमें सॉल्व करना था, स्क्रीनशॉट ले लो इसका, अगर आपको क्वेश्चन भी लेना है क्वेश्चन का भी ले लो, ये इसी में कह रहा था। फिर एक और लिखा, इसी वर्ग के से गुजरने वाला, यानी इसी वर्ग से गुजरने वाला वैद्युत फ्लक्स कितना होगा यदि इसके तल का अभिलंब एक्स अक्ष से 60 अंश का कोण बना दे। यानी अभिलंब कह रहा है कि इनके साथ जो कोण हो 60 अंश का कोण बना दे। 60 अंश कोण बनाने का मतलब है कि ये जो ग्राफ दिया गया इसी का तल ऐसे क्या करे, इसके साथ जो ये निचला वाला तल है 60 अंश का क्या कर दे, कोण बना दे। अगर 60 अंश का कोण बना देगा तो थीटा बराबर कितना हो जाएगा, क्योंकि अभी बताया था इसमें थीटा बराबर वैल्यू चेंज हो जाएगी, तो वैल्यू चेंज हो जाएगी तो वैल्यू इसमें पुट करो। सेकंड नंबर है थीटा बराबर कितना? 60 डिग्री, ये हो जाएगा। और आपने अभी ये निकाला ही, लेकिन फिर से हम निकाल सकते हैं इसमें। थीटा बराबर दिया गया तो फाई ई बराबर क्या होता है? ई ए और कितना हो जाएगा? कॉस थीटा, ये इतनी वैल्यू होगी। अब ई का मान देखो कितना दिया गया, अगर इसी का हम परिमाण निकालें ई का मान, तो ये क्या प्रदर्शित करता परिमाण को, यानी ये जो प्रदर्शित करेगा थ्री इंटू टेन की पावर थ्री परिमाण को प्रदर्शित करेगा, यानी ई की वैल्यू जो होगी ई बराबर थ्री इंटू टेन की पावर थ्री हो जाएगा और न्यूटन प्रति कूलम, और ए बराबर हमने निकाला था टेन की पावर माइनस टू, ये वैल्यू इसमें पुट कर देंगे सूत्र में तो आंसर बहुत आसानी से आ जाएगा। वैल्यू पुट कर दीजिए, ई का मान तीन गुणे दस की पावर माइनस थ्री, ए का मान वो प्लस थ्री था, ये टेन की पावर माइनस टू और कॉस थीटा, थीटा का मान कितना सिक्सटी डिग्री, इनको घटा दीजिए, तीन गुणे दस की पावर कितना हो जाएगा, तीन में से दो घटाएंगे एक, और कॉस साठ अंश का मान वन बाई टू हो जाएगा। अब इसको ऐसे गुणा करा के ये तीस और गुणे एक बट्टा दो काट देंगे, ये पंद्रह हो जाएगा। तो देखो आंसर कितना आ जाएगा, पंद्रह आ जाएगा। आंसर कितना पंद्रह न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति कूलम, ये फाई ई बराबर होगा। ये इसमें पूछ रहा था कितना हो जाएगा, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखो लिखा गया है कि जैसे अभी इसको सॉल्व किए उसी के जैसा है, बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। तो वो कह रहा है उपरोक्त प्रश्न के एक समान वैद्युत क्षेत्र का 20 सेमी भुजा, तो देखो 20 सेमी भुजा, यहां पर जो वैद्युत फ्लक्स होता है वो भुजा पर निर्भर नहीं करता, भुजा चाहे जितनी दुगनी कर दिया जाए, तीन गुनी कर दिया जाए, लेकिन वैद्युत फ्लक्स का मान उसके भुजा पर निर्भर नहीं करता, क्योंकि अभी पीछे हमने 10 सेमी लिया था, इसी क्वेश्चन में कह रहा है 20 सेमी लेने पर घन से इस प्रकार अभिविन्यासित है कि इसके फ्लक्स निर्देशांशों के समांतर है, यानी निर्देशांक जो है एक्स अक्ष, वाई अक्ष और जेड अक्ष के समांतर है, तो कह रहा है नेट कितना वैद्युत फ्लक्स होगा, यानी यहां से गुजारा जाए तो इससे कितना नेट वैद्युत फ्लक्स होगा। तो अभी आपको एक फिगर दिखाए थे, इसका फिगर सेम उसी के जैसा होगा। देखो ये लिखा हुआ है, तो बीस सेमी भुजा पे ये यहाँ पे रखा गया है। अगर हम सबसे पहले एक्स अक्ष की राइट साइड में, यानी इसके कह रहा है जो एक्स अक्ष के समांतर था और वाई अक्ष के, तो ये देखो जेड अक्ष के हो गया और ये वाई अक्ष के एक्सिस हो जाएगा, और ये वाला जो होगा एक्स एक्सिस के समांतर होगा, यानी तीनों एक्सिस क्या हो इनके समांतर हो गए। अब इन्हीं पे निकालना कि एक्स एक्सिस के लेफ्ट साइड और राइट साइड, ये क्या है, ये राइट है कि नहीं, ये राइट हो जाएगा, और ये क्या होगा जो लेफ्ट वाला कॉर्नर होगा इस पे। तो इन्हीं दोनों फ्लक्स से निकालते हैं। सबसे पहले हम राइट साइड निकालते हैं, तो इसको राइट साइड के लिए फाई आर लिख देते हैं। देखो फाई आर लिखो, अगर फाई आर लिखेंगे तो ये कितना हो जाएगा, फाई आर मतलब राइट साइड से गुजरने वाला वैद्युत फ्लक्स। तो यहाँ पर ई वेक्टर और ए वेक्टर दोनों एक ही दिशा में, जब एक ही दिशा में है तो थीटा बराबर देखो कितना होगा, हमने पढ़ा था फार्मूला ई ए और कॉस थीटा, लेकिन थीटा बराबर कितना, जब दोनों समान दिशा में हैं तो इनके बराबर कितना, जीरो डिग्री, यानी थीटा बराबर जीरो डिग्री हो जाएगा। जब इसे जीरो डिग्री रख देंगे, अब इसमें वैल्यू पुट करिए E A cos zero degree, cos zero degree की वैल्यू कितना होता है, ई ए वन होता है, तो ये मल्टीप्लाई करेंगे ई ए हो जाएगा, यानी इतना हो गया। फिर ऐसे क्या करिए, अब लेफ्ट साइड का निकालिए, जब लेफ्ट साइड निकालेंगे तो वैद्युत क्षेत्र की दिशा देखो कैसा हो जाएगा, ये राइट साइड में वैद्युत क्षेत्र जा रहा है, लेकिन जब इसकी दिशा पलटोगे तो ऐसे तो हो जाएगा, तो इनके बीच का एंगल कितना 180 डिग्री, यानी वैद्युत क्षेत्र इस दिशा में था राइट साइड में ई में, लेकिन आप यहाँ से ले लें और इसको हमने पलट दिया, इस दिशा में कर दिया, तो देखो कितना हो जाए 180 डिग्री का, यानी इसमें 180 डिग्री का अगर हो जाएगा तो क्षेत्रफल कितना हो गया, ए वेक्टर उधर की ओर समान, लेकिन ये जो था इस दिशा में आ गया तो 180 डिग्री का एंगल बना रहा है। जब 180 डिग्री का एंगल बना रहा है तो हम उसमें 180 डिग्री ले लेंगे और ये फिर आ जाएगा लेफ्ट। तो देखो फाई लेफ्ट, तो फाई लेफ्ट में निकालेंगे ई ए और कॉस कितना डिग्री 180 डिग्री, कॉस 180 डिग्री की वैल्यू कितना होता है, कॉस 180 डिग्री बराबर माइनस वन होता है। अगर नहीं याद होगा तो आप याद कर ले, बहुत सारे जगह पे प्रयोग है। ये हो जाएगा ई ए और कॉस इसका मान माइनस वन, मल्टीप्लाई करा देंगे तो ये माइनस ई ए होगा, ये फाई एल होगा। अब हमें निकालना नेट गुजरने वाला, यानी इस पृष्ठ से गुजरने वाला नेट वैद्युत फ्लक्स, यानी यहाँ से नेट वैद्युत फ्लक्स कितना होगा उसकी वैल्यू फाइंड करना है। तो निकाल लीजिए नेट वैद्युत फ्लक्स, जब निकालेंगे तो फाई ई बराबर दोनों को जोड़ दीजिए, क्योंकि ये क्या अदिश राशियां, अदिश राशियां बीजगणितीय नियमों के अनुसार जुड़ जाती हैं। तो ये हो जाएगा phi R plus phi L. जब वैल्यू पुट करेंगे तो ये था हमारा ई ए और लेफ्ट कितना था माइनस ई ए, ये दोनों समान है, कट जाएंगे तो फाई ई बराबर कितना हो जाएगा जीरो, अर्थात इसके घन पे दोनों तरफ निकलने वाला तो ये कितना हो जाएगा जीरो हो जाएगा। स्क्रीनशॉट आप ले लें, वन सेकेंड, पहले क्वेश्चन का ले लो, ये क्वेश्चन का हो गया, फिर इसके बाद सॉल्यूशंस हो जाएगा, ये सॉल्यूशन, इसका स्क्रीनशॉट ले लें।
ये हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि कोई और क्वेश्चन है कि थ्योरी है। हाँ अभी एक क्वेश्चन और है, कह रहा है कि 20 माइक्रोकूलाम का कोई आवेश, यानी इसमें क्या रखा गया है कि 20 माइक्रोकूलाम का कोई आवेश रखा गया है, जिसमें कह रहा है देखो 20 माइक्रोकूलाम, यानी यहाँ पर जो आवेश रखा गया वो बीस टू पॉइंट जीरो, सॉरी बीस नहीं टू पॉइंट जीरो है, यानी Q बराबर कितना 2.0 माइक्रोकूलाम है, ये इतना दिया गया। तो कूलाम को माइक्रो है तो देखो दो गुणे दस की पावर माइनस सिक्स, क्योंकि एक माइक्रोकूलाम बराबर टेन की पावर माइनस सिक्स, इसलिए कह रहा बिंदु आवेश के किसी किनारे पर 9.0 सेमी के किसी किनारे वाले किसी घनीय गॉसियन पृष्ठ के केंद्र पर स्थित है। तो अगर भुजा ले लें घनीय, तो भुजा अगर दिया गया है तो भुजा बराबर कितना 9.0 सेमी। फिर इसमें कह रहा है गुजरने वाला नेट वैद्युत फ्लक्स कितना होगा, यानी यहाँ पर दिया गया कि Q का मान इतना दिया गया, तो इससे गुजरने वाला नेट वैद्युत फ्लक्स कितना होगा। तो अगर वैद्युत फ्लक्स निकालते हैं तो फाई ई से लिखते हैं, तो देखो फाई ई बराबर कितना हो जाएगा, फाई ई बराबर बढ़े थे Q बटे एप्सिलॉन नॉट. अब Q का मान जितना है उतना रख दीजिए, टू इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स, और एप्सिलॉन का मान आपको मालूम होगा, पिछले लेक्चर लेसन में पढ़ाया था eight point eight five into ten की पावर माइनस ट्वेल्व हो जाएगा। अब इसको दशमलव हटाएंगे तो ऊपर दो जीरो बढ़ जाएगा, तो दो सौ बटा आठ सौ पचासी और इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स और इंटू टेन की पावर प्लस ट्वेल्व हो जाएगा। इसको सॉल्व कर लो, ये हो जाएगा टू हंड्रेड और बाई आठ सौ पचासी गुणे टेन की पावर कितना हो जाए, बारह में से छः घटाएंगे तो ये छः आ जाएगा। अगर आप इसको सॉल्व करेंगे तो इसका आंसर आ जाएगा two point two six into ten की power five newton metre square प्रति कूलम। ये इसका आंसर हो जाएगा। सॉल्व कर लेना इसको, गुणा भाग आप करवाना जानते होंगे, बस इसको भाग कर देंगे तो इतना आ जाएगा। दशमलव को अगर इधर ले जाएंगे, लेफ्ट साइड ले जाओगे दस की घातें प्लस में ली जाती है, और राइट साइड दशमलव को ले जाते हो तो दस की घातें निगेटिव ली जाती है, जिससे आप सॉल्व कर सकते हो। इसका स्क्रीनशॉट ले लो, आप दे लिए होंगे इसको, क्वेश्चन का भी ले लो। फिर इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट टॉपिक क्या है।
हाँ, अब हमारे पास आ गया कि गॉस के नियम के अनुप्रयोग, यानी गॉस ने जो बताया था उसके कुछ अनुप्रयोग है, यानी कहाँ कहाँ पर हम गॉस की सीमाओं का प्रयोग कर सकते हैं, कैसे कहाँ पर, तो उसको इसमें देखते हैं। लेकिन उसके पहले हमें कुछ परिभाषा होगी छोटी मोटी, वो हमें अनुप्रयोग में नहीं है। जैसे रेखीय आवेश घनत्व, ये रेखीय आवेश घनत्व है, तो इसकी परिभाषा हमें जानना है कि रेखीय आवेश घनत्व क्या होता है। तो इसकी परिभाषा आप जान लेंगे क्योंकि उसमें है बहुत ज़्यादा ये नहीं इंपॉर्टेंट, लेकिन कभी कभी एक नंबर में पेपर में पूछ लिया जाता है रेखीय घनत्व से आप क्या समझते हैं, इसकी मात्रक और बीमा लिखिए। तो लाइए समझ लेते हैं। तो देखो लिखा हुआ है, इसी से स्टार्ट कर देते हैं कि बहुत ज़्यादा इसमें नहीं परेशान होना है। ये क्या होता है, क्यू बाई एल होता है, ठीक। क्यू बाई एल इसलिए लिया जाता है, जैसे हमने कहा कोई आवेश ऐसे था, एक रेखा के रूप में क्या था, वितरित था। तो देखो ये रेखीय आवेश है कि नहीं, कि प्लस आवेश किसी रेखा के रूप में स्थित है। अब इसको आप तार के रूप में कह सकते हो, जैसे तार हो आप स्थित कर दें तो तार क्या होगा, ऐसे तो स्थित हो जाएगा कि तार जो होगा उस पर एक आवेश एक रेखा के रूप में वितरित होगा, तो इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, रेखीय आवेश बोलते हैं। जब रेखीय आवेश है तो देखो यहाँ पर हुआ रेखीय आवेश, इसको हम लेमडा से रिप्रेजेंट करते हैं, यानी लेमडा बराबर क्यू बाई एल। अब डिफिनेशन कैसे बनाएँगे, हमने पहले लेसन में आपको बताया था कोई भी डिफिनेशन आती है तो उसको कैसे बनाते हैं। नीचे के लिए हमेशा एकांक, नीचे क्या है एकांक, और इसके बाद जो ऊपर परिभाषा होती है वो बना लेते हैं। तो आइए बनाते हैं परिभाषा। एकांक लंबाई, एकांक लंबाई
हम लोग लेंगे इसके एक्स
में वितरित, वितरित आवेश
अभी क्या जब क्या ये भी ज़ीरो हो जाएगा
की मात्रा को,
इसको ज़ीरो रख देना।
को आवेश को रेखीय आवेश घनत्व कहते हैं, आवेश घनत्व कहते हैं।
रूट ज़ीरो प्लस अगर एक्स की वैल्यू ज़ीरो एक्स प्लस चार तो तीन माइनस चार चार।
घनत्व का मतलब आप जानते हो जितना ज्यादा से ज्यादा आवेश एक सूक्ष्म स्थान में उपस्थित। घनत्व का मतलब कम से कम समय में, जैसे ये कह दिया हमने, ये रेखा पर क्या है, ज्यादा से ज्यादा आवेश हो जाए, तो इसी की लंबाई क्या है, एक मीटर ले लो, तो एक मीटर में जितने आवेश वितरित हैं उन्हीं आवेश की मात्रा को हम रेखीय आवेश घनत्व कहते हैं। तो एकांक लंबाई के वितरित आवेश की मात्रा को रेखीय आवेश घनत्व कहते हैं। इसको किससे लिखते हैं, लेमडा बाई एल से। वो लेमडा बाई एल से अगर यहाँ पर लिख लेंगे तो परिभाषा आप बहुत आसानी से इसमें आपको समझ में आ गए कि ये क्या होता है, कि इसको कभी भी आपको परिभाषा बनाना होगा तो ऐसे याद कर लेना, बहुत आसान सी परिभाषा। अब मात्रक की बात करते हैं, अगर लेमडा का मात्रक निकालते हैं तो लेमडा का मात्रक क्या होगा, क्यू का मात्रक क्या होता है, कूलाम।
और एल का मात्रक क्या होगा?
चलो आप इसके
मीटर बटे में, इसलिए कूलाम प्रति मीटर।
not
बीमा की बात कर लेते हैं, लेमडा की बीमा, अगर लेमडा की बीमा निकालो तो बीमा कितना होगा, यानी क्यू की बीमा, ऊपर क्यू है ना तो क्यू की बीमा, और डिनोमिनेटर में क्या है, एल की बीमा,
minus जो छोटा माइनस छोटा
एल की बीमा। अगर एल की बीमा निकालेंगे तो देखो अगर इसकी हम बीमा निकालें तो कितना आएगा।
एक्स
अगर क्यू की बीमा निकालते हैं तो ये क्या होता है, क्यू बराबर आई इंटू टी, यानी टी ए होता है, और एल की बीमा लंबाई है इसलिए एल होती है।
नहीं
ऊपर ले जाओ तो एल माइनस वन हो जाएगा और सबको एक ब्रैकेट में लिख दो टी ए, ये इसकी बीमा हो जाएगा।
रियल नंबर
बहुत ही कम बार पूछा गया लेकिन कभी-कभी पूछ लिया जाता है। स्क्रीनशॉट ले लो,
रियल नंबर में से एक्स रियल माइनस करेगा तो
ये हो गया, इसके बाद ये हो जाएगा। फिर देखते हैं नेक्स्ट टॉपिक क्या है इसी में। हाँ, अब हमारा पहला अनुप्रयोग है, क्योंकि वो बेसिक डिफिनेशन थी, इसमें प्रयोग होता है इसलिए उसको डिफिनेशन से अलग पढ़ लेते हैं ना, तो इसमें आपको आ जाएगा तो आप पता नहीं, समझ नहीं पाओगे कहाँ से ये चीज़ आया है, तो इसीलिए डिफिनेशन क्या करते हैं हम थोड़ा सा अलग पढ़ लेते हैं। तो अब लिखा है अनंत लंबाई के एक समान आवेशित सीधे तार के निकट वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, यानी अनंत लंबाई का कोई तार हो उसके निकट वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता हमें ज्ञात करना है। तो एक समान कह रहा है तो तार क्या हो, एक समान हो, मतलब कहीं पे मोटा कहीं पे पतला, ऐसा ना हो कि अगर आपने कैसे जैसे कोई तार खींचा ऐसे
इसका मतलब एक्स
ये खींचा तो ये ऐसे कहीं पे पतला कहीं पर मोटा है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, जो हो एक समान होना चाहिए, चाहे जैसे हो वो एक समान होना चाहिए। तो वही इसमें कह रहा है कि कोई तार जो हो एक समान लम, एक समान आवेशित सीधे तार के निकट, तो अनंत लंबाई का, तो उसकी लंबाई क्या हो, अनंत हो। तो आइए पहले एक तार बना लेते हैं,
माइनस इनफाइनाइट लेगा कोई दिक्कत प्लस में जाएगा कैसे?
नहीं। हाँ तो एक ही हाँ हो जाएगा
तो माइनस इनफाइनाइट और तुम्हें पता है इनफाइनाइट थ्योरम क्लोज नहीं पहले वाले के लिए आर से बिलोंग करेगा तो एक्स बिलोंग करेगा इसमें बिलोंग करेगा। इस वाले के लिए इनफाइनाइट माइनस इनफाइनाइट तो वहीं पे कहाँ पे
एक ये सपोज कर लीजिए कोई तार हो जाए,
ये पहले वाला आइडेंटिटी दूसरा वाला। अब अब जो इसका
ऐसे बाइक वाला देखो वो बनाएँगे वो केला का वैसे भी गिर जाएगा तो स्केच आ जाएगा। नहीं बढ़ेगा।
ये मान लीजिए कि कोई तार हो, लेकिन सही नहीं बन रहा है, हाथ से ही बना देते हैं। देखो इसमें कह रहा कोई तार ले लें, तार लेने का मतलब हो जाएगा एक सीधी ये कोई तार हो गया, वो भी क्या है, अनंत लंबाई का है, यानी इसकी लंबाई हमें पता नहीं है कि ये तार कितना लंबा होगा। एक समान रहेगा, कहीं पर नीचे पतला मोटा हो गया उससे नहीं, बस एक समान। और ये क्या है, प्लस आवेशित है, यानी इस पे प्लस क्यू आवेश एक समान रूप से क्या है, वितरित है, यानी प्लस क्यू आवेश एक समान रूप से इस पर वितरित है। तो हमें निकालना है एक समान रूप से आवेशित तार के निकट वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। अब वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता की गणना करना है तो ये देखो इसके निकट, यही कहा गया अनंत लंबाई के एक समान आवेशित सीधे तार के निकट वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। अगर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता की गणना करना था तो इसमें देखो जब निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, इनके निकट, तो निकट हम कहीं मान लें ये पॉइंट क्या हो, पी हो, जिस पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। तो हमने कहा था ये आवेश क्या, गॉसियन पृष्ठ हमेशा किसी बंद पृष्ठ के लिए लागू होता है, यानी गॉस, गॉस की प्रमेय जब लगाते हैं तो कभी भी हमेशा एक बंद पृष्ठ के लिए लगता है। जब बंद पृष्ठ के लिए लगता है तो ये तो ओपन है, तो इसीलिए इस पृष्ठ को हम परिबद्ध करेंगे। तो परिबद्ध करें स्मॉल are दूरी का, तो इसमें स्मॉल are त्रिज्या का सपोज कर लीजिए यहां से क्या हो, स्मॉल are दूरी पर एक बिंदु पी था, उसी पर ज्ञात करना था, तो इसके लिए क्या करते हैं हम एक गॉसियन पृष्ठ खींचते हैं, वो भी किसके आकार में, तार किसके आकार में होता है, बेलन के आकार में। तो बेलन के आकार में इधर खींच देते हैं तो ये कैसा होगा, बेलन के आकार में है। ये कोई तार है जिससे स्मॉल are दूरी पर बिंदु P है, जिस पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। तो अभी बताया था इसमें जब अप्लाई करते हैं तो हमेशा एक एलिमेंट यानी एक छोटे अवयव के निकालते हैं। तो सबसे पहले यहां पर बिंदु ले लेते हैं एक छोटा अवयव। जब छोटा अवयव ले लिए तो इनके कारण हमें निकालना है वैद्युत क्षेत्र की दिशा। तो प्लस आवेश के कारण वैद्युत क्षेत्र की दिशा कैसी होती है, एक समान रूप से वितरित है, इसलिए ई क्या हो जाए, इसी दिशा में होगा। और अगर हम निकालते हैं इसी दिशा में ए को, तो ये क्या होगा, डी ए निकालेंगे, वो भी सेम होगा। इसका क्षेत्रफल क्या है, डी ए है, और लेकिन ये क्या है, ए है। और इस पृष्ठ को हम क्या बोलते हैं, गॉसियन पृष्ठ बोलते हैं, गॉसियन, गॉसियन पृष्ठ। ये क्या होता है, काल्पनिक पृष्ठ होता है। तो ये काल्पनिक पृष्ठ है, यानी इसको ऐसे भी डॉटेड लाइन ऐसे खींच सकते हैं, ये डॉटेड लाइन है,
बिलोंग कर रहा है माइनस इन्फिनाइट और वन। और इसका इसमें जो बिलोंग कर रहा था एक्स वो तीन से एक्स
गॉसियन पृष्ठ को डॉटेड लाइनें खींचते हैं, इसलिए डॉटेड लाइनें खींच दे रहे हैं। ये गॉसियन पृष्ठ होगा। अब इसी से कह रहा गुजरने वाला वैद्युत फ्लक्स, तो मान लिया गया अनंत लंबाई का, तो अगर इसमें निकालते हैं क्षेत्रफल अवयव डी ए से गुजरने वाला वैद्युत फ्लक्स, तो देखिए कितना हो जाएगा, यहीं पे निकाल देते हैं बहुत आसानी से। देखो क्षेत्रफल
ये कहाँ था?
देखो माइनस इन्फाइनाइट से माइनस इन्फाइनाइट तक एक्स की माइनस इन्फाइनाइट वैल्यू पॉजिटिव दी है।
अवयव अवयव डी ए से गुजरने वाला
माइनस इन्फाइनाइट के लिए पॉजिटिव है।
वाला वैद्युत फ्लक्स।
जब माइनस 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 माइनस
अगर इससे निकालते हैं तो वैद्युत फ्लक्स कितना होगा?
अच्छा चलो माइनस इन्फाइनाइट लेकिन ये
ये होगा फाई ई या डी फाई ई बराबर, देखो ये कैसा एक ही दिशा में, तो हम लिख सकते हैं E vector dot D A vector हो जाएगा। इसमें देखो दोनों कैसे हैं कि इनकी दिशाएँ जैसे हैं वो है एक ही दिशा में, ई और डी ए, तो हम डी फाई ई इक्वल लिख सकते हैं, ये हो जाएगा ई डी ए कॉस कितना, Zero degree. Cos zero degree का एंगल कितना होगा, कॉस जीरो डिग्री का मान कितना होता है, वन होता है। तो अगर आप गुणा कराएँगे तो ई डी ए इतना हो जाएगा डी फाई ई। लेकिन बट हमारे लिए क्या इतना ज्ञात करना था? अगर आप सोचोगे तो आपको इतना नहीं ज्ञात करना था कि इतना ज्ञात करना था। आपको एक चीज ज्ञात करना है कि इसमें इसके पूरे पृष्ठ से गुजरने वाला, कि इसके पूरे पृष्ठ से गुजरने वाला वैद्युत फ्लक्स निकालना है, तो यहाँ पर ये क्या कर दो, इसी का समाकलन कर दो। यानी हमें घन के संपूर्ण पृष्ठ से या इसके बेलन के संपूर्ण पृष्ठ से गुजरने वाला वैद्युत फ्लक्स ज्ञात करना है, तो निकालते हैं
कॉमन पार्ट के लिए
बेलन के,
लेकिन से बड़े के लिए
के संपूर्ण
और और ये तो नॉट डिफाइंड पावर है ना।
पृष्ठ से
माइनस वन से इससे नहीं डिफाइन पावर
गुजरने वाला गुजरने वाला वैद्युत फ्लक्स। तो गुजरने वाला वैद्युत फ्लक्स कितना होगा, वैद्युत फ्लक्स, इसी का क्या कर दीजिए, समाकलन कर दीजिए। अब अगर इसी का समाकलन करोगे तो ये कितना हो जाएगा, डी फाई ई इक्वल होगा इंटीग्रेशन ई डी ए। अब इसका अगर हमने समाकलन किया तो ये कितना हो जाएगा,
एक ही बनेगा
अगर इसको करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, डी फाई ई। तो आपको एक बताए थे, अगर डी ए लिखा फाई ई तो ये फाई ई दे देगा, और यहाँ पर ई कांस्टेंट ले लेंगे तो ये कितना दे देगा, डी ए। अगर डी ए का करोगे तो कितना हो जाएगा, समाकलन डी ए बराबर क्या दे देगा, ए दे देगा। तो ए देने पर कितना हो जाएगा,
माइनस इन्फाइनाइट से
ई ए आ जाएगा। लेकिन अब देखो कि अगर हम ले लें बेलन, तो बेलन का वक्र पृष्ठ कितना होता है, बोलो, ये बेलन था ना हमारे लिए, यानी ये क्या है, बेलन है, तो बेलन का वक्र पृष्ठ कितना होता है ये बताइए, आपने पढ़ा होगा टू पाई आर एच। अगर हम बेलन का क्षेत्रफल लेते हैं तो देखो बेलन का क्षेत्रफल कितना हो जाएगा, बेलन का क्षेत्रफल क्षेत्रफल कितना होता है, यानी ए बराबर टू पाई आर एच होता है। तो यहाँ एल ले लेंगे, रीजन क्या होगा एल लेने का, क्योंकि बेलन की जो लंबाई है, इसमें हमने कल्पना कर लिया, मान लिया कि यहाँ से यहाँ तक ये जो बेलन था इसकी लंबाई अगर मान लिया जाए, सपोज करें क्या हो,
एक्स बिलोंग करेगा
ये बेलन की लंबाई क्या, यहाँ से यहाँ तक क्या एल है, ये इसमें कह रहा है बेलन की लंबाई क्या हो, एल हो जाए, तो ये बेलन की ऊंचाई है, लेकिन ऊंचाई के स्थान पे लंबाई आ गया, तो इसलिए हम क्या लेते हैं, एल ले लेते हैं।
बिलोंग करेगा
जब एल ले लेंगे तो देखो यहाँ पर इसीलिए लिखा गया टू पाई आर एल, इसीलिए यहाँ पर लिख दे टू पाई आर एल।
उसके बाद जो होगा
ये वैल्यू पुट कर दो तो लिखेंगे फाई ई बराबर
इसकी वैल्यू
A into two pi R L, ये इतना हो जाएगा इक्वेशन फर्स्ट।
और
अब कह रहा आवेश को परिबद्ध कर दिए तो गौस की प्रमेय से क्या होगा, अगर हम निकालते हैं कि गौस की प्रमेय, तो आपको मालूम होगा गौस की प्रमेय क्या थी,
आई ज़ीरो से ज़ीरो से
गौस की
माइनस और एक्स
प्रमेय से, प्रमेय से अगर निकालोगे तो वैद्युत फ्लक्स कितना होता है, फाई ई बराबर क्यू बाई एल, ये होता है, आपको मालूम है।
एक्स से और ये x
लेकिन Q by O sorry Q by L नहीं,
जैसे तीन से
ये होता है क्यू बाई एप्सिलॉन not, ये इतना होता है। लेकिन आपको एक चीज बताया गया, क्योंकि अभी हमने बताया था लेमडा बराबर क्यू बाई एल, तो बोलो कि लेमडा बराबर कितना होगा, ये क्यू बराबर कितना होगा, लेमडा एल, ये वैल्यू पुट कर देंगे यहाँ पर, तो फाई ई लिख देंगे, फाई ई बराबर lambda L by epsilon naught हो जाएगा। अब ये वैल्यू इसमें पुट कर दो, इसको चाहे समीकरण दो मान लो, समीकरण एक व दो से, समीकरण एक व दो से अगर समीकरण दोनों को देखो तो ये क्या है, लेफ्ट साइड बराबर है, लेफ्ट साइड बराबर है तो राइट साइड आपस में बराबर हो जाएँगे, इसीलिए इनको क्या करते हैं हम बराबर कर देते हैं।
एक्स वैल्यू क्या वन से
जब बराबर करेंगे E two pi R L और ये हो जाएगा lambda L by epsilon naught, इसको राइट साइड गुणा करा दो तो ई बराबर कितना होगा, ये राइट साइड जाएगा टू पाई आर एल और इंटू हो जाएगा lambda L by epsilon naught.
माइनस इसकी वैल्यू वही सही हाइट मुझे पता है।
देखो एल से एल कैंसिल हो जाएगा, यानी ये भी एल है ये भी एल है, इससे ये कैंसिल आउट हो जाएगा, तो कितना बचा ई बराबर one upon two pi epsilon naught को इधर ले आओ और लेमडा बाई आर कर दीजिए, ये इतना हो जाएगा। अब यहाँ पे आप एक फार्मूला तो ये तो पढ़े थे, ये तो सही है फार्मूला, कोई प्रॉब्लम नहीं कि अगर इससे कहा जाए तो न्यूटन प्रति कूलाम ये निकला है। एक, एक चीज़ इसमें कर सकते हैं, यहाँ पर one upon four pi epsilon naught की वैल्यू आपको मालूम होगी, तो यहाँ पर इसको चेंज कर दीजिए एप्सिलॉन not, यानी फोर पाई एप्सिलॉन not, तो टू से मल्टीप्लाई करेंगे One upon four pi epsilon naught. अब फोर पाई यहाँ से टू से डिवाइड किए तो ऊपर क्या होता है, मल्टीप्लाई टू लेमडा बाई ये आर हो जाएगा इसके फॉर्म में, न्यूटन प्रति कूलाम हो जाएगा। अगर इसी को सदिश फॉर्म में लिख दिया जाए तो कितना हो जाएगा, सदिश रूप में। जब सदिश रूप में लिखेंगे तो ई वेक्टर बराबर one upon four pi epsilon naught two lambda by R और ये कितना आर कैप हो जाएगा। अगर आपसे पूछा जाए सदिश रूप में तो ऐसे लिख सकते हैं। अब एक चीज और इसी में है, आपसे पूछा जाए रेखीय आवेश के कारण वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता किस प्रकार परिवर्तित होती है, यानी कोई आवेश जो हो वो एक रेखा में वितरित हो तो दूरी के सापेक्ष वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता किस प्रकार परिवर्तित हो। जैसे आपको वैद्युत क्षेत्र में बताए थे, वैसे देखो यहाँ पर क्या है, ई है, ये ई है और ये क्या आर है, तो दोनों एक दूसरे के क्या है, व्युत्क्रमानुपाती हैं। तो हम लिख सकते हैं
इसमें पहले टू एक्स माइनस वन
रेखीय आवेश के कारण, रेखीय
माइनस
आवेश
इसको
के कारण
माइनस अंडर रूट यही
वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता,
ज़ीरो टू एक्स माइनस
तीव्रता तो इसका मतलब क्या होगा, ई बैक बराबर वन, ई बराबर नहीं होगा, अब अनुक्रमान पर कह रहा है किस प्रकार, तो ई अनुक्रमानुपाती वन बाई आर. इसका मतलब हुआ जब दूरी क्या होगी, बढ़ेगी, तो वैद्युत क्षेत्र का मान क्या होगा, लगातार घटता हुआ चला जाएगा, क्योंकि दूरी बढ़ने पर वैद्युत क्षेत्र का मान घटेगा, क्योंकि ये, ये क्या है, इसके व्युत्क्रमानुपाती है। आइए ग्राफ से समझ लेते हैं। देखो अगर इसका आप ग्राफ बनाओगे तो कैसा बनेगा, ये हो गया, इसको समझ लीजिए आर है, इस दिशा में आर बढ़ोगे, ऊपर की दिशा में क्या बढ़ेंगे, ई बढ़ेंगे। जब इस दिशा में बढ़ेंगे तो यहाँ पर देखो इस पे क्या होगा, अगर आर का मान क्या होगा तो बहुत अधिक होगा कि नहीं। जब आर का मान ले लेंगे तो आर के मान पे लेने पर इस स्थिति पर ये नज़दीक है, क्योंकि ये जीरो के नज़दीक है, तो आर का मान बहुत अधिक होगा। लेकिन जैसे जैसे हम क्या करें, दूरियां आर की दूरी बढ़ाते जाएं, जब आर का मान धीरे धीरे बढ़ाते जाएंगे तो वैद्युत क्षेत्र का मान क्या हो, लगातार घटता हुआ चला जाएगा। तो ये इसका ग्राफ है, यानी ऐसे हम इसका ग्राफ बना सकते हैं। अब आप पहले स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे डिस्कशन करते हैं।
क्या हमारे पास लिखे हैं।
इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ये हो गया।
Two x minus three two x minus three zero से होना चाहिए।
ये हो जाएगा। स्क्रीनशॉट आप ले लिए होंगे। इसमें यही फाइंड करना था कि किसी हेडिंग जो थी आपकी, अभी आपने बताए थे कि हेडिंग में हमें क्या करना था कि वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता की गणना करना था। यहाँ पर लिखा हुआ है कि अनंत लंबाई के एक समान आवेशित वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, तो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता था, ये गणना कर लिए। ये गॉस के नियम के क्या होते हैं, अनुप्रयोग होते हैं, यानी गॉस के नियम की सहायता से हम कोई आवेश को एक समान रूप से वितरित हो तो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता की गणना कर सकते हैं। ऐसे इसमें क्वेश्चन है वो न्यूमेरिकल तो आप सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, सॉल्व हो जाएगा, नहीं सॉल्व होगा उसको अभी हम आपको बताएंगे एक दो न्यूमेरिकल्स। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच।